बिंदुओं 15,5 और 9,20 को मिलाने वाले रेखाखंड को बिंदु 11,15 किस अनुपात में विभाजित करता है? तो हमें यहाँ दो बिंदु दिए गए हैं। हम मान लेते हैं कि 15,5 बिंदु ए है और 9,20 बिंदु बी है। 11 अनुपात 15 को हमने बिंदु सी मान लिया और हम मान लेते हैं कि ये लैम्डा अनुपात एक में ए बी रेखाखंड को विभाजित करता है। तो माना बिंदुओं ए 15,5 और बी उन 9,20 को मिलाने वाला रेखाखंड बिंदु सी 11,15 द्वारा लैम्डा अनुपात एक के अनुपात में विभाजित होता है। अब विभाजन सूत्र से हम जानते हैं कि 11 का मान क्या हो जाएगा। 11 जो कि सी बिंदु का x निर्देशांक है उसका मान क्या होगा, वो मान बराबर होगा लैम्डा इंटू नौ प्लस एक इंटू पंद्रह बटे लैम्डा प्लस वन। तो हमने 11 को किसके बराबर कर दिया, 9 लैम्डा प्लस पंद्रह इंटू एक बटे लैम्डा प्लस एक, क्योंकि हम जानते हैं कि यदि एक बिंदु आर बिंदु P जिसके निर्देशांक x1 y1 है, Q जिसके निर्देशांक x2 y2 हैं, को मिलाने वाले रेखाखंड को K अनुपात एक के अनुपात में विभाजित करता है तो R के निर्देशांक होंगे k x2 plus x one बटे k plus one, k y two plus y one बटे k प्लस वन। और इस सूत्र से हमने 11 को किसके बराबर किया, हमने 11 को बराबर किया लैम्डा इंटू नौ प्लस एक इंटू पंद्रह बटे लैम्डा प्लस एक। अब हमने एक समीकरण प्राप्त कर लिया है जिससे हम लैम्डा का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया, वज्र गुणा किया और हमने प्राप्त किया कि 11 जब लैम्डा प्लस एक से गुणा होगा तो ये हो जाएगा 11 लैम्डा प्लस 11। लेफ्ट हैंड साइड में हमें क्या प्राप्त होगा, 11 प्लस 11 लैम्डा प्लस 11। राइट हैंड साइड में हम प्राप्त करते हैं 9 लैम्डा प्लस 15। तो 9 लैम्डा प्लस 15 हमारा राइट हैंड साइड हो गया। पक्षांतरण करें और अब इस समीकरण को हल करें तो हमारे को प्राप्त होता है 2 लैम्डा बराबर 4, जो देता है लैम्डा बराबर 2। तो इस प्रकार हमने लैम्डा का मान 2 प्राप्त कर लिया। अतः हमारा जो अभिष्ट अनुपात है वो 2 अनुपात 1 है, अर्थात जो बिंदु C है ग्यारह कौमा पंद्रह वो रेखाखंड ए बी को दो अनुपात एक के अनुपात में विभाजित करता है।